17 माई साल 1491 इस वी को वर्तमान केरल राज के कालिकट तक पर समुद्र के रास्ते कुछ नाविकों ने कदम रखा जिसके बाद मानो हमारे देश भारत की तक्दीर ही बदल गई और इसकी कहानी कुछ अलग धंसे ही लिखी जाने लगी दोस्तों ये वो दिन था जब येरोपियन समुद्री नाविक इवन खोच करता वास्कु डिगामा ने भारत की खोच की थी अब बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि भारत का इतिहास तो हजारुन साल पुराना है सदियों से यहाँ पर जनपद, मौर्या सामराज, गुपता सामराज और दिल्ली सल्तनत के आधी राजाओं ने यहाँ पर राज किया था तो फिर कोई कैसे भारत की खोज 1498 इसमी में कर सकता है तो दोस्तों आपको बता दे भारत में सदियों से जितने भी आक्रमकारी जैसे सिकंदर, मंगोल आदे आते थे तो वो हमेशा भारत को पश्मी इशिया से जोडने वाले मशूर रास्ते खैबर दर्गा से होकर आते थे लेकिन 17 मई 1498 को आसको डिगामा ने समुद्र के रास्ते योरोप से भारत के केरल राज के कालिकट तक पहुँचकर एक समुद्री रास्ता ठून खाला था जिसे ही वास्ता में भारत की खोज माना जाता है दोस्तों आपको बता दे उस समय भारत अपने कृशी उत्पादों के लिए बहुत ये ज़्यादा मशूर हुआ खका था शिशकर मसालों जैसे की काली मिल्ट, छेलाई, चेल, डाल, चेनी आदी के लिए बहुत प्रस्द था जिस कारण उस समय भारत के साथ व्यापार करने के लिए योरोप तथा अरप के देशों के बीच होड़ लगी रहती थी लेकिन उस वक्त एशिया के प्रमक्तेशों जैसे भारत, चीन, मियामार, आरी के साथ व्यापार केवल स्थली मार्ग से ही होता था जिसे सिर्फ मुसलिम शासक एवं व्यापारी ही इस्तिमाल किया करते थे और मुसलिम शासक उस मार्ग से योरोपीयों को व्यापार नहीं करने देते थे लेकिन जब यूरोपीय लोग भारत में आने के बारे में और यहाँ की दौलत के बारे में सुनते थे तो वे भारत पहुचने के लिए और भी उत्सुक हो जाते थे इसलिए व्यापार मार्क की समस्या को खत्म करने के लिए कई यूरोपिय देशों ने यूरप और भारत के मध्ध एक समुदरी मार्क खोजने का प्रयत्म शुरू कर दिया मगर कई सालों के प्रयासों के बाद भी कोई सफल नहीं हो सका क्योंकि उस समय यूरोप में समुद्र को लेकर तरह तरह की अफ़ाय उती रहती थी जैसे कि कई लोगों का मानना था अगर समुद्र में नाव को बहुत दूर तक ले गए तो नाव समुद्र के अंतिम छोल पर जाकर गिर जाएगी इसलिए कुछ नाविक समुद्र में बहुत लंबा सफर नहीं करते थे लेकिन फिर 1960 के तशक में पर्तगाल के शहर सिंस में जन्में वासकोडिगामा ने भारत का समुद्री मार्ग ढूंड कर योरप के सामने व्यापार का इगनाया दौर शुरू कर दिया और हमेशा के लिए इतिहास के पन्नों में अपना नाम दर्श करा लिया कैसी शुरू हुआ था भारत को खोजने का सफर दोस्तों वासकोडिगामा का जन्म 1960 के तशक्या असपास ही पुर्तगाल के सिंस में हुआ था उनके पिता पैस्तिवा भी एक अच्छी नाविक एवं समुद्री खोज करता थे वासकोडिगामा का सारा बच्पन अपने पिता के साथ एक नाविक और यात्रा के माहौल में बीता था फिर संग 1480 में वासकोडिगामा ने अपने पिता कानुसरां करते हुए पुर्तगाली नौसी नामें वो शामिल हुए यहीं पर उन्होंने नौचालन का एक एडवांस तरीका और लंबी समुद्री आत्रा करना सीखा फिर उस समय पुर्तगाल के राजा हिंडरी जिन्हें हिंडरी दा नेविगेटर के नाम से पिजाना जाता था उन्होंने उत्तर और पश्यम अफ्रीका में कई सफल समुद्री आत्राओं तक खोजों को आख्तिक सहायता इवं सरक्षन पुदान किया था इस वजे से बहुत से नाविक नए नए दूइपों को ढूंगने की कोशिश किया करते थे इसी के चलते 1487 में पुर्टगाल की ही एक प्रसिद खोज करता बाटोलूम डायस ने अफ्रीका के दक्षनी सिरे तक यात्रा करके ये पता लगा लिया था कि हिंद महासागर और अटलांटिक महासागर एक दूसरे से जोड़े हुए हैं जिसके बाद डिगामा जो समुदरी यात्राओं यूम खोजबीन में गहरी दिलजस्पी रखता था वो जानता था कि यदि हिंद और अटलांटिक महासागर अफ्रीके भूमी के अंत में जोड़ते हैं जहाज में सवार हुआ और अपने छोटे भाई पावलो को सेंट राफिल नामक जहाज का नित्रत स्वाप दिया फिर कुछ दुनों के बाद उनका जहाजी बेड़ा इस समय के मुरक को देश के निकटरिस्थित केंवी दूइप से गुजरते हुए केप वर्दे दूइप स स्थापित कर दिया करते थे जिससे के उन्हें वापसी का रास्ता मालूम हो सके वास्कोडिगामा ने गिनी की खाड़ी की तेश समुद्री धाराओं से बचने के लिए अटलांटिक महासागर में एक लंबा चक्का लगाया और फिर के पाफ को ढूप के दौरे के लिए धराब था वहां बहुत तेज हवा और समुद्री लहरे चल रही थी जिस वज़े से वास्कोडिगामा का दल अगले 22 नवंबर तक आगे नहीं बढ़ सकता था लेकिन फिर भी कुछ दमबाद मौसम अच्छा होने पर उन्होंने यात्रा करना शुरू कर दिया और वे केप केप ऑफ गुड होप पहुच गए जहां पहुचकर उन्होंने इस जगे का अच्छे से दौरा किया दोस्तों आपको बता दें जब वास्कोडिगामा केप ऑफ गुड होप नामकिस्थान पर पहुचे तो तब ही उन्होंने महसूस किया कि उसका भालत प्रक मार खोजने का सपना हकीकत में तबदील हो सकता है और फिर मार को चिन्हित करने के लिए पहले के पाति वहाँ एक पत्थर का स्थापत किया और फिर आगी की यात्रा की तयारी करने लगे के आगे की यात्रा उन्होंने 8 दिसंबर को शुरू की थी और क्रिस्मस आने तक वे दक्षन अफ्रीका के नटाल तट पर पहुच गए अलग अलग नदियों को भीतर और बाहर से पार करते हुए डिगामा का बेड़ा धीरे धीरे मुजाम्बिक की ओर पहुचना शुरू हुआ इस पीच में लगभग एक मेहने तक कहीं पर रुके और जहाजों के मरमती का काम किया फिर दो मार्च 1498 को डिगामा का बेड़ा मुजाम्बिक दूपर पहुच गया जब डिगामा अपनी दल के साथ मुजाम्बिक की धर्दी पर उत्रा और वहां के नेवासियों से मिला तो ने लगा कि ये पुर्दगाली जहाजी भी उन्हें की तरह मुसल्मान है इसलिए इन लोगों ने उनकी खुब मदद की डिगामा का मुजाम्बिक में पड़ाव डालना कातिर फ्योगी सिद्ध हुआ वहां उसे समुद्र के किनारे बंदरगाह पर सोने चानी तथा मसालों से भरे हुए चार पांग जहाज दिखाई दी उसके मुलाकात ऐसे स्थानी लोगों से भी हुई जो कभी कभी भालते समुद्री तटों की यात्रा करते थे इससे वासको डिगामा को पूरा विश्वास हो गया कि वह उचिक दिशा की ओर आगे बढ़ रहा था उसे उस दिशा को समझने में भी मदद मिली जिधर अब उसे आगे बढ़ना था फिर साथ अप्रेल 1498 में कों का बेड़ा मुमबासा में प्रवेश कर गया तथा यात्रा के एक और महत्मू ठेराओ मुमबासा के ही मालिंदी में लंगर डाल दिया मालिंदी में डिगामा के मुलाकात कांजी मालम नामा के कैसे गुजराती नाविक से हुई जो भारत के दक्षन पश्चिम तटके कालिकट जाने का माग चांदा था उस गुजराती नाविक के महतु को देखते हुए डिगामा ने उसे भी मागदर्शक की रूप में अपने बेड़े में ले लिया और फिर अगले 20 दिन तक लगातार हिंद महासागर में चलने के बाद डिगामा को धीरे धीरे भारत के घाट और पहार दिखने लगे फिर 17 माई 1498 को भारत के दक्षिन पश्चिम में इस्थित कालिकट के बनरगाह पर जा पहुँचा कालिकट में इस्थानी राजनाई को द्वारा वासकुडिगामा का काफी अच्छी तरह से स्वागत किया गया वो यहां लगभव इगले तीन महिने तक रहा और भारत के बारे में बहुत सारी महत पूर जानकारियां कठा गरता रहा दोस्तों वासकुडिगामा के भारत आने और उसके कालिकट में उतरने के बाद भी कई ऐसी घटनाई हुई जिसके बारे में अभी भी लोगों में सेमती नहीं हो पाई है लेकिन हम अपने किसी और वीडियो में उसके भारतियों के साथ किये गए जल्म और तचार पर अलग से वीडियो बनाएंगे इस वीडियो में हम सिफ उसकी यातरा पर वीडियो बना रहे हैं दोस्तों यहां तीन मेहने रहने के बाद वासकोडिगामा दो साल से अधिक समय की यातरा करते हुए 18 सितंबर को 45 पनलोट आया इस दोरान उसने लगभग 38,600 किलिम्टर की यातरा की थी और दोस्तों आपको बता दें किस लंबी साहसिक यातरा में उसके कुल 170 साथी थे जिसमें से 116 की यातरा के तौरान मिर्थी हो गई थी वासकोडिगामा के सुपलब्धी से प्रतगाल के राजा बहुत खुश हुई थे उन्हों ने उसे दूसरी बार फिर से 1502 में भारत की यातरा पर भीजा था यह तिहासकारों का मानना है जब डिगामा विभिन प्रकार के भारती मसालों और रेशम के साथ अपने देश प्रतगाल लाटा तो उसने केवल मसाला बेचकर ही यातरा पर खर्श किये गए पैसों से चार गुना जादा पैसे कमा लिये थे दोस्तों फिर 1524 में वासको डिगामा की मृत्तिव का लिकट में ही तब हो गई जब वो अपनी तीसरी यातरा पर भारत आया हुआ था और कही तेहासकारों के मताबिक उसकी मृत्तिव का कारण मरे रिया था दोस्तों जब डिगामा ने यूरप और भारत की बीच का समुतरी मार खोज लिया था तब डिगामा का नाम पूरे यूरप में बहुत मिशूर हो गया था और उसकी उस साहसे के आतरा की चर्चा सब ही यूरोपिय देशों में होने लगी थी तथा धीरे धीरे अन्य देशों ने भी उसी खुजे गए रास्ते से अपने अभियान भारत भेजने शुरू कर दिये थे जिस वज़े से पुर्दगारियों के पाज डश, डेनिश, ब्रिटिश और फ्रांसे से भी भारत आना शुरू हो गए थे उसके बाद आगे के तशक में भारत में जो भी हुआ वह हम अच्छे से जानते हैं कि कैसे भारत इन यूरोपी देशों की कॉलोनी बन गया दोस्तों आज के लिए पस इतना ही फिर मिलते हैं एक और वीडियो में तब तक आप हमारे चैनल को लाइक, शियर और सबस्क्राइब जरूर करें और आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं नीचे कॉमेंट सेक्षन में आकर बताए देखने के लिए शुक्रिया